नाजवाने बॉलिवुट को क्या हो चुका है जब से ही नए साल का आगाज हुआ है तब से ही दुखत खबरे सामने आ रही है लीजे हाल ही में जॉली एललबी टू, पीके और बर्फी जैसी सुपर हिट फिल्में अपने नाम कर चुके सौरब शुकला के घर से एक बेहत ही हिरान कर देने वाली खबर सामने आई जी हाँ कहा जा रहा है कि सौरब शुकला की मा ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया हाल ही में सौरब शुकला के करीबी विनीद कुमार सिंग ने ट्वीट करके इस बात की जुआनकारी दी है कि उनकी मातच्री अब इस दुनिया में नहीं रही हालकि विनीद कुमार सिंग ने कहा है कि हम लोग शूट के बाद कुछ प्लानिंग कर रहे थे कभी ये ख़बर मिली कि सौरब शुकला की मा ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया मैं उनके साथ काफी वक्त तक रहा जब कोई उनसे तस्मीरे खिचाने के लिए कह रहा था तब भी उन्होंने उसे मना नहीं किया सोचिए होते क्या है सितारों की जिंदगी इस तरहा से अक्टरिस की जिंदगी देखने में असान लगती है मगर असान नहीं होती बहती जादा दुखत है क्योंकि आपको बता दे कि सौरब यहाँ पर बहती जादा करीबी बताए जाते हैं अक्षे कुमार के चीहां जॉली अललबी 2 में भी सौरब और अक्षे ने एक साथ फिल्मों में काम किया था यगीनन ये ख़बर जब बॉलिवुड तक पहुंची होगी तब बॉलिवुड की आखे भी नम हो गई होगी नेक्स आइन उस रोम के रिपोर्ट झाल